आइए आज क्लास टेंथ यूपी बोर्ड का इंग्लिश का ए का सेट सेवन देखते हैं। सात सेट थे, छः सेट मैं करा चुका हूँ, सातवां देख रहे हैं। इसमें देखिए पहला अनसीन पैसेज है, इसको आप पढ़ के इसका क्वेश्चन छांट सकते हैं। दूसरा एप्लीकेशन या लेटर है, तो जिसको मैं मास्टर वीडियो बना चुका हूँ इसके ऊपर, और मास्टर वीडियो बनाया है एप्लीकेशन का, आप उसको देख सकते हैं, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इसके बाद देखिए ये निबंध है, निबंध के भी ऊपर काफ़ी वीडियो बनाया है, इसकी भी जल्दी मास्टर वीडियो अपलोड कर दी जाएगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए घंटी दबा के। देखते हैं, देखिए इसमें सेक्शन सी में क्या क्या है आपका। सेक्शन सी में पहला जो क्वेश्चन है द पुलिस रैन, यहाँ प्रीपोजिशन भरना है, करेक्ट प्रीपोजिशन। पुलिस दौड़ी, अब यहाँ थीफ दिया, चोर के पीछे दौड़ी, तो यहाँ आफ्टर लग जाएगा। आफ्टर माने पीछे भी होता है, बिहाइंड माने भी पीछे, लेकिन स्थान के लिए बिहाइंड लगता है, लेकिन जब कोई किसी के पीछे दौड़ेगा गति होगा तो गति के लिए आफ्टर लगता है। क्लियर। चोर पुलिस, पुलिस चोर के पीछे दौड़ी या बिल्ली चूहे के पीछे दौड़ी, ये सब वाक्य आएंगे तो आपको आफ्टर लगाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं आगे। No sooner did he leave home, जैसे ही वह घर को छोड़ा, तो नो सूनर के बाद हमेशा दैन लगता है। क्या लगता है? दैन। त्यों ही क्रिया दैन लगता है नो सूनर के साथ। इसको आप याद कर लीजिए, जैसे नाइदर के साथ नार, आइदर के साथ आर, नो सूनर के साथ है दैन लगता है। तो दैन आप भर दीजिए, इतना पता रहेगा तो आप आराम से भर ले जाओगे। अब कंजक्शन के इस, इसमें था इंडिया इज, अब यहाँ क्या है, छठवां वा-, छठवां में इंडिया है, क्या है, हॉट कंट्री माने एक गर्म जलवायु का देश है। तो आप जानते हैं इंडिया के साथ ए, ए लगेगा हॉट कंट्री के पहले, ठीक है। हॉट माने गर्म होता है तो उसके पहले ए लगेगा, क्योंकि यच पढ़ रहे हो ना, हा पढ़ रहे हो, ठीक है, तो ए ही पढ़ भरा जाएगा, आर्टिकल की मिस्टेक थी। सातवां है इट रेन हैवली टुडे, हैवली माने भारी, आज भारी वर्षा हो रही है, मूसलाधार वर्षा हो रही है। तो इसमें देखिए आज वर्षा हो रही है, ये अर्थ आ रहा है इट इज रेनिंग कर दीजिए, ठीक है, it is raining heavily today, आज भारी वर्षा हो रही है, इस तरह से आपको कहना पड़ेगा कंटिन्यूअस टेंस में, क्योंकि वर्षा हो रही है तो इज रेनिंग होगा। और रेन्स दिया ही नहीं है, आज होती है तो कहोगे नहीं आप, वाज इट विल रेन, ठीक है, हैवली टुडे आज भारी वर्षा होगी तो कोई कंफर्म तो है नहीं, तो मौके फोर है इसलिए आप बता रहे हो तो इज रेनिंग हो जाएगा, ज़्यादा बेटर यही पड़ेगा, ठीक है। तो पहले सातवें में हो जाएगा। और आठवां देखते हैं टेंस पहचानना है, तो you shall get a good reward, ये इसमें कौन सा टेंस है, तो शैल के साथ गेट है, फर्स्ट फॉर्म लगा है विलियस शैल के साथ, तो फिर फ्यूचर इंडेफिनिट है ये, तो फ्यूचर इंडेफिनिट बी वाला हो जाएगा।
और स्पेलिंग में देखिए पहला हो जाएगा science, S C I E N C E, विज्ञान की अंग्रेजी है। दूसरे में हो जाएगा लेफ्टिनेंट, ठीक है ना। देखिए इसकी स्पेलिंग हम बता दे रहे हैं, इसमें एल आई ई भरा जाएगा। यल लेफ्टिनेंट एक सेनानी का पद होता है, लेफ्टिनेंट कर्नल आप सुने होंगे। एल ई, इसकी स्पेलिंग जान लीजिए, एल आई दिया है किताब में, उसके बाद एक ही छोड़ा है ना, उसमें ई भर दिया, एल आई ई, लेकिन एक और भरना पड़ेगा यू, इसमें ऑप्शन कम दिया है तो इसको आप बढ़ा लेंगे, जान लीजिए टाइपिंग मिस्टेक है। एल आई के बाद जो है यहाँ दो छोड़ना चाहिए था, तो एक में हो जाएगा ई, एक में हो जाएगा U, L I E U, उसके बाद T E N A N T, N A N T, L I E U, lieu, T E T nent, lieutenant माने होता है लेफ्टिनेंट। क्लियर, इतना ध्यान देना, स्पेलिंग इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में कई बार आया ये, इतना ध्यान देना, इसमें एल आई के बाद जो है ई रहेगा, ठीक है। यहाँ ऑप्शन में एक कम दिया है, टाइपिंग मिस्टेक है, एल आई के बाद दो ऑप्शन देना चाहिए था ब्लैंक, ठीक ना। लेफ्टिनेंट माने एक सेनानी होता है, सेना का एक पद होता है। आगे देखिए पैसिव वॉइस है, mister doctor Mehta teaches us physics, तो हो जाएगा we are taught, we are taught physics by doctor Mehta, we are taught physics by doctor Mehta, ये हो जाएगा आपका। आगे देखते हैं, ग्यारहवां आपका है इनडायरेक्ट स्पीच। तो इनडायरेक्ट में माय फादर सेड टू का हो जाएगा टोल्ड, क्या हो जाएगा टोल्ड मी। उसके बाद सॉरी टोल्ड नहीं होगा, ध्यान नहीं दिए, ये इंट्रोगेटिव वाक्य है इसलिए यहाँ आस्क्ड हो जाएगा, क्या हो जाएगा आस्क्ड, क्योंकि अगला वाक्य इंट्रोगेटिव है ना इसलिए। Asked, my father asked me, मेरे पिता ने मुझसे पूछा, क्या पूछा, उसके बाद आप इफ़ लगा देंगे, आस्क्ड मी के बाद इफ़ लगा देंगे, क्यों, क्योंकि ये फर्स्ट टाइप है तो इफ़ ही लगता है, इफ़ या वेदर। तो यू को मी के अनुसार बदल दो, इफ़ के बाद हो जाएगा आई, फिर हैव का क्या हो जाएगा had, if I had completed, फिर योर का क्या हो जाएगा, योर का जो है आप मी के अनुसार बदलोगे तो माई हो जाएगा, माई वर्क नाउ का क्या हो जाएगा देन, तो हो जाएगा my father asked me if I had completed my work then. Reordering देखता है never hard goes waste work, तो हो जाएगा हार्ड गोज हार्ड वर्क, पहले क्या हो जाएगा सब्जेक्ट हार्ड वर्क कठिन परिश्रम, वर्ब हो जाएगा गो हार्ड वर्क गोज गोज, गोज के पहले नेवर लेकिन लगेगा, never goes waste, hard work never goes waste. तो देखिए सब्जेक्ट बाद वर्ब तो लगता है, लेकिन नेवर एक ऐसा शब्द है जो हमेशा मेन वर्ब से पहले आ जाता है। क्लियर? तो इसलिए नेवर गो, जैसे वह कभी नहीं स्कूल जाता ही नेवर गोज टू स्कूल कहते हो, तो वही, तो नेवर गोज यहाँ भी हो जाएगा। Hard work never goes waste. कौन कभी नहीं परि-, बेकार जाता, तो कठिन परिश्रम, तो कठिन परिश्रम आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। क्लियर? अगला पंक्चुएशन में देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, I said to my mother, पहले आई बड़े से कर दीजिए आप पहला काम, मदर के बाद कामा लगा दीजिए, इन्वर्टर कामा लगा दीजिए, पी बड़े से कर दीजिए। I said to my mother comma inverted comma, फिर पी बड़े से कर दीजिए, please give me two hundred rupees as, as के बाद फिर आई बड़े साफ कर देंगे। आई हमेशा बड़े से लिखा जाता है, चाहे शुरू में हो चाहे बीच में हो चाहे कहीं भी हो। I wish to purchase a dictionary, dictionary के बाद फुल स्टॉप लगा ही है, आप इन्वर्टर कामा बंद कर दीजिए। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ ट्रांसलेशन भी देख ले रहे हैं। एक बहुत बूढ़ा आदमी आम के पेड़ लगा रहा था, तो हो जाएगा ए वेरी ओल्ड मैन, एक बहुत बूढ़ा आदमी, वाज प्लांटिंग लगा रहा था, क्या लगा रहा था, द मैंगो ट्री, आम का पेड़। A very old man was planting mango tree. राजा ने कहा, द किंग सेड, कामन काम आप भी लगा दीजिए, इनके फल तुम नहीं खा सकोगे, तो हो जाएगा तो क्यों परिश्रम करते हो, तो इनके फल तुम नहीं खा सकोगे, you will not be able to eat, ठीक है, the fruit of these trees, you will not be able मतलब तुम नहीं खा सकोगे, मतलब तुम खाने के योग्य नहीं हो पाओगे। उसके लिए you will not be able to eat, तुम खाने के योग्य नहीं हो पाओगे या नहीं खा सकोगे, the fruit of these trees, इनके मतलब इन पेड़ों के फल, clear, the fruit of these trees. या आप सिंपली इसको ऐसे भी यू विल नॉट ईट, ठीक है, दीज फ्रूट्स, ऐसे भी कर सकते हो सिंपली, तुम इन फलों को नहीं खा पाओगे, दीज फ्रूट्स से, लेकिन बेटर वर्ड होगा the fruit of, the fruits of these trees, you will not eat the fruit of these trees, ये भी सही है। और इससे भी बेटर सेंटेंस होगा you will not be able to eat the fruit of these trees. Clear, तुम इनके फल नहीं खा सकोगे, इनके मतलब इन पेड़ों के फल नहीं खा सकोगे, यही समझ के आप ट्रांसलेशन करोगे। कोई काम नहीं कर पाना के लिए will not be able to का भी प्रयोग होता है, you will not be able to eat the fruit of these trees. तो क्यों परिश्रम करते हो, तो के लिए आप देन लगा दीजिए, कामा करके then. Why do you work hard, why do you work hard, तुम क्यों परिश्रम करते हो। क्लियर।
प्रश्नवाचक आप लगा दीजिएगा, इन्वर्ट काम बंद कर दीजिए। बूढ़ा बोला, the old man spoke, spoke माने बोला, वैसे सेड भी कर सकते हो, कहा या बोला। कॉमन काम आप लिखेंगे, मेरे पूर्वजों ने जो पेड़ लगाए उनके फल मैंने खाए। तो इसकी अंग्रेजी हो गया, आ, मेरे पूर्वजों ने जो पेड़ लगाए, इसकी अंग्रेजी इसको ऐसे भी कहते हैं, वह पेड़ जो मेरे पूर्वजों ने लगाया था। हमेशा अगर न कर पाओ ट्रांसलेशन तो उसको अपने हिसाब से हिंदी में दूसरे हिसाब से कहने का प्रयास करो, क्लियर? क्योंकि ट्रांसलेशन का यही नियम है कि पहले कंजक्शन से पहले नाउन लिखा जाएगा, तो इसलिए इसको मेरे पूर्वजों ने जो पेड़ लगाया, इसको ऐसे कहते हैं वह पेड़ जो मेरे पूर्वजों ने लगाया। तो इसके लिए इस तरह की अंग्रेजी होगी द ट्रीज, ठीक है, the trees which were planted by my ancestors, वह पेड़ जो मेरे पूर्वजों ने लगाया था। या फिर आप इसको और सिंपली थोड़े में कह सकते हो, ठीक है, अगला वाक्य को मिलाकर उनके फल मैंने खाया। तो पहले ऐसे बता दें, the trees which were planted by my ancestors, उनके फल मैंने खाए, I ate their food, I ate their food fruits, मैं उनके फल क्या किया, खाया। अब इसको आप एक तरीके से ऐसे कह सकते हो, पूरा मिला के, मेरे पूर्वजों ने जो पेड़ लगाए उनके फल मैंने खाए, तो जगह I ate the fruits of the trees planted by my ancestors, clear? I ate the fruits of the trees planted by my ancestors, conjunction भी आप हटा दो थोड़े में, क्लियर? मैं अपने पूर्वजों के द्वारा लगाए गए पेड़ के फल को खाया, तो इस, इसका मतलब हो गया जो मतलब मेरे पूर्वजों ने जो पेड़ लगाए थे उनके फल मैंने खाया। आप समझ गए ना? इस तरह से ट्रांसलेशन का मेथड होता है, आप उसको कैसे और कह सकते हो अपने भाषा में, उसको लिख दो, सेंस वही रहना चाहिए बस, ठीक। दोनों तरीके बता दिए आपको, कंजक्शन लगाकर भी वैसे भी। मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल मेरे बच्चे और उनके बच्चे खाएँगे, क्लियर? तो इसका कहने मतलब इसको ऐसे भी कहते हो, वह पेड़ जो मैंने लगाया उनके फल मेरे बच्चे खाएँगे और उनके फल बच्चे खाएँगे, क्लियर? तो इसको दोनों तरीके से बताया, मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल मतलब द फ्रूट्स, ठीक है, विच आई प्लांटेड या विच वर विच ठीक है, विच आई प्लांटेड या which were planted by me, ठीक है, अब मेरे बच्चे और उनके बच्चे खाएँगे, ठीक है, विल बी ईटन, वे खाएँगे मतलब खाए जाएँगे by my children and their children, clear? या फिर आप इसको दूसरे तरीके से कैसे कहेंगे, मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल मेरे बच्चे और उनके बच्चे खाएँगे। तो पहले इसको आप लिखना पड़ेगा, मेरे बच्चे और उनके बच्चे खाएँगे, तो my children and their children will eat the fruits of the trees planted by me. My children and their children will eat the fruits planted by me, ऐसा भी कह सकते हैं, मेरे बच्चे और उनके बच्चे उन पेड़ों के फल, मतलब मेरे द्वारा लगाए गए पेड़ों के फल खाएँगे। बात समझ गए ना? इस तरह से आपको करना है।
तो आगे देखिए अठारहवां क्वेश्चन है आपका। विजडम माने होता है बुद्धिमानी होता है, तो प्रूडेंस माने बुद्धिमानी होता है। बल्जिंग माने बाहर निकलना या, ठीक है, तो इसका बल्जिंग का क्या हो जाएगा, कमिंग आउट, बाहर निकलना। उसके बाद अपसेट माने क्या होता है, परेशान होना, तो वरिड माने परेशान होना, ठीक। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपका है she danced with enthusiasm intoxicated with. अब इसमें जो है आपको भरना है, ये सप्लीमेंट्री से है। तो वह उत्साह के साथ डांस की, इंटॉक्सिकेटेड माने उन्मत्त होकर, विथ, ठीक है, प्लीजर होकर, खुशी से उन्मत्त होकर, ठीक है, इंटॉक्सिकेटेड माने उन्मत्त होकर, ओत-पोत, खुशी से एकदम पूरा। मटिल्डा जो थी वो पात्र थी, वो डांस की थी जब गई थी पार्टी में, क्लियर, हम्म, उसी से पार्ट लिया गया, नेकलेस से। I hate the thought of, ये आपके सिलेबस में नहीं है, इसको काट दीजिए, ठीक। उसके बाद जो है he also taught me to write, उसने मुझे सिखाया टू राइट माई नेम, मेरा नाम लिखना सिखाया था, तो ये अनिल था, हरि सिंह को सिखाया था, ये हो जाएगा बी वाला। मिस्टर पम्फ्रे रंग, मिस्टर पम्फ्रे रंग माने मलती रही या मरोड़ती रही, क्या, हर हैंड्स, अपना हाथ मलती रही, पहला वाला इसमें सही हो जाएगा। तो ये था जो है आपका कंप्लीट जो है सेट ए का सातवां था। अब इसके बाद आप अगले वीडियो में आपको जो है सेट बी के सारे जो है सातों सेट जो है एक में आपको बता दिया जाएगा। तो इसलिए वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, चैनल को को जो है सब्सक्राइब करें, घंटी दबा कर रखें ताकि आगे यूजफुल वीडियो मिलती रहेगी आपको, एग्जाम से पहले पूरा तैयारी कराई जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video.